हेलो दोस्तों मेरा नाम है जीनिया और आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आप लोग के लिए एक कोरियन जॉंबी सीरीज अल अफ अस अर डेड इसके एपिसोड वन को एक्स्पेइन करूंगी तो चलिए शुरू करते हैं सीन के शुरुआत में कुछ स्कूल के लर्के मिलके को बुली करते हुए नजार आते हैं एक बिल्डिंग के च्छत के उपर और उसे बुरी तरीके से पीठते हैं इन लडाए के बीच वह लर्का अजीब तरीके से उठता है और उनको पलटके मारने जाता है लेकिन इस बीच च्छत से नीचे गिर जाता है फिर हॉस्पिटल का सीन दिखाया जाता है जहां वह लर्का अपने पापा से बात करते हुए नजर आता है हॉस्पिटल के बेट पर लेटे हुए वह अचानक से अजीब सी हरकते करने लगता है एक दम से मानों जानवर जैन सा बीएव करने ल लगता है और देखते ही देखते वह बेहोश हो जाता है फिर उसे एक बैग में डाल कर ले जाने लगता है फिर सीन चेंज होता है एक स्कूल में जहां बच्चे स्कूल की साफ सफ़ाय करते हुए नजर आ रहे हैं और मस्ती कर रहे होते हैं उसके बाद स्कूल की छुटी हो लगते हैं.. वो चेक करने केलिए साइंस ल API ने चली जाती है.. और देखती है एक बॉक्स में फोला फार्थ रखा होता है.. व पकरने के लिए जैसे बॉक्स के अंदर हाथ डालती है.. वो फोला बॉवो मुलाट stiff पाट लिया है इतना कहके वह बस निकल ही रही होती है तभी टीचर ली उसे एकदम से अंदर घसीट लेती है और दरवाजा बंद कर देते हैं फिर सीन वो लोग के चलोगे वो लोग कहते हैं जरूर हमें भी चिकन खाना है हो सभी में के लिए जाते हैं फिर हम देखते हैं बहुत ही मज़े से खा रहे होते हैं उनका बहुत SHE प्यार से उनके लिए खाना परोस रहे होते हैं तभी अचानक से इसाख कहती है साइंस टीचर के बारे में सुना है क्या चियांसक कहता है क्यों पोच रही हो इसाख कहती है उनसे सरे हुए मास की बदबु आती है चियांसक कहता है नायोन नहीं आफवा फैल आई है ना जब से उनके बेटे गुम हुए है उसके बाद से वो स्कूल नहीं आए और जब आए तो उनसे सरे हुए मास की बदवु आ रही थी फिर वो लोग खाके वहां से जा रहे होते हैं बीच सरक में और जो चौनसक को रोक के ऐसे ही पूछने लगती है अपने बाल खोल कर क्या मैं आएसे अच्छी लग रही हूँ या ऐसी ज्याद अच्छी लग रही हूँ चौनसक जैसे खोशा जाता है फिर वो कहता है पागल है क्या यह सुनकर ऑज्चो गुसा हो जाते हैं उसे एक लात मार कर चली जाती है फिर सीन चेंज होता है उन्जो के घर में जहां वो स्कूल क आता है उसे बुला ले फिर वो रॉप पेपर सीजर खेलने लगते हैं जिसमें ऑजो हार जाती है तो इसके मताबिक उसे चन्शक का बैग स्कूल तक उठाकर ले जाना होता है लेकिन ऑजो भागने की कोशिश करते हैं पर चैंसक उसे पकड़ लेता है पिर ऑन्जो कहता है देखना मेरी उंगली कट गई है चैनसक कहता है कि बैग हाथों से पकड़ना है ना कि उंगली से यह कहकर वो अपना बैग उन्जो को पकड़ा देती है और वो स्कूल के तरफ भागते है उन्जो एक सिकंड से स्कूल में पहुँचने से लेट हो जाती है और उसे गेट पर टीचर लोग पकड़ लेते हैं गुस्से में उस चैनसक का बैग फेक देती है और चैनसक वहाँ से चला जाता है फिर से भी स्कूल की दरफ बढ़ने लगते है और हम देखते है कुछ लड़के मिलकर एक लड़के और लड़की को बिरानी से बिर्लिंग में लेके जाते है और उनको बुली करते है फिर वो उस लड़की के कपड़े को फार कर दूसरे लड़के को उसके वीडियो बनाने के लिए मजबूर करते है तब ही वहाँ एक लड़का आ जाता है जिसका नाम होता है सूयो सूयोक उस लड़की और लड़के को वहाँ से बचा कर ले जा ही रहा होता है कि तब ही वो लोग उस लड़की और लड़के को ब्लैक मिल करने लगते है वो लोग उस लड़की को बोलते है अगर तुम लोग यहाँ से चले गए तो हम इस वीडियो का Facebook पर अपलोड कर देंगे ये सुनकर वो लर्की वहाँ से नहीं जाती है और कहती है अगर मैं यहाँ से चली गई तो कल और भी बुरा होगा फिर वो दोनों वहां से नहीं जाते और सुयोक वहां से चला जाता है फिर क्लास में जाते वक्त ओन्जो सुयोक को छट पे मिलने को कहती है ब्रेक पर फिर हम देखते हैं कि सुयोक, ओन्जो, चौन साग, ग्योन सुये सब एक ही क्लास में पढ़ते है फिर उनके क्लास में उनकी क्लास टीचर आ जाती है और जोकी सबसे पूछ रही होती है क्या कोई होंजो के बारे में जानता है तब ही क्लास में से एक लड़का कहते है कि कल हम दोनों ने साथ में साइंस लेप साफ किया था उसके बाद से मुझे नहीं पता वो कहा गई फिर ट बाद से वह घर नहीं पहुंची सब कह रहे थे कि कल साइंस लैब साफ करने के बाद से वह कहीं दिखी नहीं आपने उसे देखा था क्या फिर टीचर ली कहते हैं नहीं मैंने नहीं देखा फिर क्लास टीचर कहते हैं आप कल लैब में नहीं रुके थे ना टीचर ली कहते हैं वहीं तो मैं कह रहा हूँ। फिर class teacher को science lab से कुछ आवाज आती है। वो पूछती है lab में कोई है क्या। teacher Lee कहते है कि experiment के लिए चूहा है। मुझे class लेने के लिए late हो रहा है। फिर teacher वहाँ से चली जाती है। फिर teacher Lee अपने laptop पर खुद के ही वीडियो रेकॉर्ड करने लगते हैं और वो जहां कह रहे होते हैं एक स्टूडन को कल्चु हे ने काट लिया है मैंने उसे इंजेक्शन दिया है फिलाल इंफेक्शन नहीं फैलेगा बट ज्यादा देर के लिए नहीं फिर हम हॉंजो को देखते हैं जो बंधी हुई होती है और जानवरो जैसी बिहेब कर रही थी फिर ली उसे एक इंजेक्शन देते है जिसे वो थोड़ा समलती है और कहते हैं मुझे मत मारना ली कहते हैं उमीद रखना बेकार है तो कैसे लगा आपको ये एक्स्प्रेशन मुझे कमेंट में जरूर बताना और अगर इस वीडियो को अच्छा रिस्पॉंस मिला तो मैं अगली पार्ट चल्दी ही ले आओगी प्रीज प्रीज सपोर्ट कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मन भूलना प्रीज सब्सक्राइब करना मन भूलना